ये चिराग जी अपना प्रेशर पॉलिटिक्स के तहत दिखा रहे हैं। अगर वो जीत नहीं पाए तो तब तो फिर 40 के 40 सीट हमारे हाथ से गया। Hajipur नॉन निगोशिएबल है, Hajipur नहीं छोड़ सकते हैं। हमें 100 परसेंट यकीन है कि हमारे मंत्री जी के साथ अन्याय नहीं होगा। वो अचानक से एक युवा आता है और सारे लेके चले जाते हैं, ऐसा कहीं नहीं होता है। आज मंत्रिमंडल का विस्तार रुक नहीं जाता। अगर ऐसा बात नहीं होता तो हमारे ऑनरेबल सीएम नाराज़ नहीं होते। और अगर इतनी अगर आप सीधे हो, सच्चे हो, तो बाकी लोग नाराज़ क्यों हैं? आपके खुशी में लोग खुश क्यों नहीं है? चिराग जी चीज़ों को पहले सेलिब्रेट कर रहे हैं। जब तक Seat Sharing की अनाउंसमेंट नहीं होती है, जब तक जॉइंट आपका पीसी जैसे होता है वो नहीं होता है, तब तक कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट श्योर होकर बोलना गलत होगा। आप अगर इतने ही इम्पोर्टेंट है तो NDA में बाकी घटक दल फिर क्या क्या कर रहा है? तब तो फिर R L M, R L J P, हम, मुकेश सहनी, इन लोग को होना ही नहीं चाहिए, जेडीयू को भी होना नहीं चाहिए।
लोकसभा चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज हो चुकी है। NDA गठबंधन में Seat Sharing लगभग फाइनल हो चुका है, महज ऐलान होना बाकी है। chirag paswan को पांच सीटें दी गई है, Hajipur उनके खाते में गई है। और ऐसे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए देवजानी मित्रा हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता है। किस तरह से देखती हैं अब आप लोग का क्या?
देखिए, सबसे बड़ी बात, अभी तक पूरी फैसला आया नहीं है। ये अलग बात है कि चिराग जी चीज़ों को पहले सेलिब्रेट कर रहे हैं। जब तक Seat Sharing की अनाउंसमेंट नहीं होती है, जब तक जॉइंट आपका पीसी जैसे होता है वो नहीं होता है, तब तक कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट श्योर होकर बोलना गलत होगा। और दूसरी बात, दलित वोट डेफिनेटली हम लोग के पास भी है। और तीसरी बात ये भी है कि भाई Hajipur में 45 इयर्स से पशुपति कुमार Paras हमारे मंत्री जी रामविलास पासवान जी के साथ कंधे से कंधे मिलाकर उन्होंने काम किया था। तो कहीं ना कहीं सेंटिमेंट्स, प्यार, एक जनता के साथ एक जो उनका लगाव वो जुड़ा हुआ है। और वो अचानक से एक युवा आता है और सारे लेके चले जाते हैं, ऐसा कहीं नहीं होता है। दूसरी बात कि भाई आप अगर इतने ही इम्पोर्टेंट है तो NDA में बाकी घटक दल फिर क्या क्या कर रहा है? तब तो फिर R L M, R L J P, हम, मुकेश सहनी, इन लोग को होना ही नहीं चाहिए। फिर क्या कहते, इवन जेडीयू को भी होना नहीं चाहिए। आपने इतना बड़ा फैसला आपने ले लिया, जैसे कि लोग बोल रहे हैं, और आपने सीएम को इन्वॉल्व ही नहीं किया, तो ये गलत बात है ना। मैंने कहने का मतलब है कि एक तरफ आप दिखा रहे हो कि जेडीयू साथ आ गया, आप स्ट्रांग बन गए, और तीसरी तरफ आप, आप सारे फैसला आप अकेले लेते हो और ये दिखाते कि भाई सारा वोट बैंक उनके पास है, छः के छः परसेंट वोट बैंक उनके पास है, ऐसा कभी होता है? और ये कौन सा नियम है, कौन सा ब्रेन मैपिंग के तरीके से ये Seat Sharing की अनाउंसमेंट होने से पहले जो बताया जा रहा है कि पाँच के पाँच सीट chirag paswan की पार्टी को मिला, भाई कौन सा ऐसा, मैंने I don't know कि, कि कौन ऐसा काम किया जो एक बास्केट में सारे के सारा अंडा रखने का काम किया। अगर वो बास, अगर वो बास्केट गलती से मान लीजिए अगर वो जीत नहीं पाए तो तब तो फिर चालीस के चालीस सीट हमारे हाथ से गया। तो आप फिर इतने जितने सारे लीडर्स और वो भी इतने एक्सपीरियंस लीडर्स को आपने एक झटके में अपने साइड का कर दिया। माने युवा होना कुछ गलत बात नहीं है, युवा हम भी है, आप भी है, लेकिन आप एक एक्सपीरियंस होल्डर जितने भी आपके नेता है, आप उन लोग को राय भी नहीं लिए। तो अगर ऐसी बात है, युवाओं को अगर आप ले रहे हैं, तब तो फिर अमित शाह जी, जेपी नड्डा जी, हमारे पीएम सबके सब आपके एजेड हैं। तब तो फिर कोई वजह नहीं है, अभी तक कोई डिसीजन नहीं हुआ है।
क्या वजह क्या वजह रही होगी कि उन्हें
ये चिराग जी अपना प्रेशर पॉलिटिक्स के तहत दिखा रहे हैं। और देखिए, कुछ आदमी होते हैं, कुछ लोग होते हैं जो समय से पहले सेलिब्रेट करते हैं। शादी का अनाउंसमेंट नहीं हुआ, भाई शादी करेंगे उसी खुशी में वो कार्ड बांटने लगते हैं। हम लोग वो काम नहीं करते हैं। अगर ऐसा बात होता तो आज मंत्रिमंडल का विस्तार रुक नहीं जाता, अगर ऐसा बात नहीं होता तो हमारे ऑनरेबल सीएम नाराज़ नहीं होते। तो जब आप घर के लोगों को लेके नहीं चल रहे हो, जब आप स्टेट के मुखिया को लेके नहीं चल रहे हो, तो सोचिए NDA में जब लड़ माने आगे जाके जब चीज़ें होंगी तो किस ढंग से होंगी। तो हम लोग को पूर्ण विश्वास है, हम लोग NDA के बहुत पुराने साथी हैं, बहुत लॉयल साथी हैं। हमें हंड्रेड परसेंट यकीन है कि हमारे मंत्री जी के साथ अन्याय नहीं होगा और ऑनरेबल पीएम साथ में अमित शाह जी कुछ ना कुछ ऐसा डिसीजन लेंगे कि जिसमें कि हमारे को हाजीपुर मिले, क्योंकि हाजीपुर में उन्होंने काम किया है। भाई युवा आज भी है, वो कल रहेंगे। मंत्री जी इतने एज तक काम कर रहे हैं, साथ में चल रहे हैं, तो उनको तो मौका तो देना चाहिए। अब बिना उनके मौका दिए आप कैसे डिसाइड कर लिए कि सारे के सारे सीट चिराग को देने से वो जीत जाएंगे? गारंटी है कुछ? कोई चीज़ की गारंटी है? बताइए मुझे। जब ऑनरेबल सीएम चार बार पलटी मार के जब NDA में आ सकते हैं तो what is the guarantee कि जितने सारे सीट उनको मिले सब पे वो जीत जाएंगे, या फिर जो Seat Sharing की जो अनाउंसमेंट जो अभी हवाबाज जो, जो चल रहा है बाहर,
वजह अभी भी चल रही है कि आप लोग अभी भी मांग करेंगे उस सीट को लेकर?
अभी भी हम लोग का मांग है, हाजीपुर नॉन निगोशिएबल है, हाजीपुर नहीं छोड़ सकते हैं। हाजीपुर हमारे मंत्री जी की कर्म भूमि रही है और, और लड़ाई देखिए सब, अरे भाई वो विरासत बोल रहे हैं, हम लोग कर्म भूमि बोल रहे हैं, फर्क देखिए।
चिराग भी कह रहे हैं हमारी विरासत संभालना।
आपके पिताजी के विरासत, आपके संपत्ति पे उनका हक हो सकता है, लेकिन आप पार्टी पे कैसे हक जत-, जता सकते हो, मुझे बताइए। और अगर इतनी अगर आप सीधे हो, सच्चे हो, तो बाकी लोग नाराज क्यों हैं? आपके खुशी में लोग खुश क्यों नहीं है? That means वो खुशी वन साइडेड है ना, वो चीजें वन साइडेड है। और अभी तक इसीलिए Seat Sharing का अनाउंसमेंट नहीं हुआ है क्योंकि उस पर मंथन चल रहा है। और I am sure कि आज नहीं तो कल गुड न्यूज आप सबको हम लोग देंगे।
चलिए आगे का इंतजार है कि आगे और भी कुछ जो बदलाव है वो ऐलान से पहले महामंथन अभी भी जारी। हालांकि chirag paswan की ओर से अभी औपचारिक भी नहीं बातें कही जा रही है, सूत्रों से निकलकर सामने आ रही है कि पांच सीटें दे दी गई हैं। हालांकि इनकी ओर से कहना है कि जो भी घटक दल हैं, चाहे वो जदयू हो, हम हो, आरएलएम हो, तमाम अलग अलग पार्टियां जो है NDA की घटक दल, वो भी नाराज हैं इस चीज को लेकर एक तरफा फैसला लिया गया है। हालांकि इस फैसले को लेकर आप क्या मानते हैं कमेंट सेक्शन में रखिएगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए इंडिया टॉप देखते रहें। धन्यवाद।